नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का दिन शुभ मंगलमय हो। स्वरूप आयुर्वेदिक क्लिनिक के रोजाना के सुविचार की इस श्रृंखला में आज दिनांक 12 अप्रैल 2021 को हम आपसे बात करने जा रहे हैं एक ऐसे फल के बारे में जिसका उपयोग आ, हम लोग बहुतायत से तो नहीं करते हैं, लेकिन मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू से वे बेहद ज़्यादा उपयोगी है और वो फल है शहतूत। जी हाँ, आज हम आपसे बात करेंगे शहतूत के गुण व उसके मेडिसिनल यूजेस क्या-क्या हैं इस बारे में इस अपने वीडियो में। हम में से तो बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने सिर्फ शहतूत का नाम केवल किताबों में ही पढ़ा होगा, उन्हें देखा नहीं होगा या फिर उसे देखा भी होगा तो उसे चखा नहीं होगा, उसे खाया नहीं होगा। बहुत सारे तो आज की जनरेशन के बच्चे होंगे जिन्होंने इसे देखा ही नहीं है और खाना तो बहुत दूर की बात है, और बहुत सारे ऐसे होंगे जिन्हें ये टेस्ट में पसंद नहीं होगा। लेकिन मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू से औषधीय अगर इसकी उपयोगिता देखी जाए तो यह बेहद ज़्यादा उपयोगी फल है। तो चलिए आइए जानते हैं थोड़ा सा इसके बारे में। जो शहतूत है इसे हम हिंदी में सहतूत या फिर तूत और या फिर शहतूत कहते हैं। दूसरा इंग्लिश में इसे Mulberry कहा जाता है और इसका जो लैटिन यानी बॉटनिकल नेम होता है वो होता है मॉरस इंडिका। ये मुख्य रूप से जो है वो आसाम में और बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश में इसकी खेती की जाती है। वहाँ पे इसके बगीचे देखे जाते हैं। और आप जानते हैं इसके जो पत्ते होते हैं शहतूत के, उसे जो रेशम के कीड़े होते हैं उन्हें बेहद पसंद होता है। इसलिए रेशम के कीड़े जो का पालन करते हैं, का पालन करने वाले जो लोग होते हैं वो इसकी खेती जो है वो ज़रूर करते हैं। एंड you know that कि जो शहतूत का कच्चा फल होता है ये ज़्यादातर ग्रीन कलर का होता है, फिर ये येलो हो जाता है और रेड और ब्लैक कलर में मिलता है हमें पकने के बाद में। जो इसका कच्चा फल होता है वो अम्ल रस युक्त होता है, यानी खट्टा होता है, उष्ण होता है और रक्त पित्त यानी ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स को उत्पन्न करने वाला होता है। वहीं जब इसका फल जो है पक जाता है, पका हुआ फल, ये स्वादिष्ट तो होता है, ये खाने में बहुत मीठा लगता है। आ, मैंने भी, भी कुछ समय पहले खाया है, आजकल ये बहुत आ रहा है। गुरु होता है, हैवी होता है, शीतल होता है और वात पित्त नाशक होता है। देखिए बिल्कुल अपोजिट है, कच्चा फल वहीं जो है रक्त पित्त को बढ़ाने वाला है, तो पका हुआ फल जो है वात पित्त नाशक होता है। दूसरी चीज़ ये है कि इसका जो रस होता है, इसके फलों का रस, वो दाह यानी बर्न का बर्न का शमन करता है, बर्निंग ख़त्म करता है, बर्निंग सेंसेशन, दाह का शमक होता है, पिपासा हर होता है, अत्यधिक प्यास को ख़त्म करने वाला होता है और इसका फीवर में प्रयोग किया जाता है।
जो इसके पत्ते होते हैं, इसके पत्तों का क्वाथ बना के स्वर भंग, मतलब कि जब वॉइस चली जाती है, वॉइस डिस्ट्रैक्ट हो जाती है, उन कंडीशन में इसका गार्गल्स कराते हैं, गंडूश कराया जाता है, तो उससे बेहद फ़ायदा होता है इसके पत्तों के क्वाथ से। दूसरा चीज़ अब थोड़ा डिटेल में इसके क्वालिटीज़ वगैरह जानेंगे। तो जो मलबेरीज़ होती हैं ये कलरफुल होती हैं, देखने में बेहद सुंदर कलर की लगती हैं, पर्पल कलर, कहीं पर ब्लैक ब्लैक पर्पलिश ब्लैक होती हैं, कहीं पे आपको आधी पकी हुई होंगी तो रेड कलर की या येलो कलर की दिखाई देंगी और कच्चे रूप में ये ग्रीन कलर की दिखाई देती हैं। जो कलरफुल होती हैं इन्हें हम या तो फ्रेश भी खा सकते हैं या फिर इसे हम ड्राई फॉर्म में भी खा सकते हैं। दूसरी बात, क्या आप जानते हैं ये विटामिन सी और आयरन और बहुत सारे प्लांट कंपाउंड्स का रिच सोर्स होता है, यानी कि इसमें विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में होता है, आयरन अच्छी मात्रा में होता है और बहुत सारे प्लांट कंपाउंड्स इसमें अच्छी मात्रा में मिलते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत अच्छे मात्रा में पाए जाते हैं। ये मतलब काफ़ी अधिक मात्रा में इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, स्पेशली एंथोसाइनिन्स नाम से एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारी सेल्स को, हमारे शरीर के सेल्स को फ्री रेडिकल के डैमेज से बचाता है। तो बेहद ज़्यादा अच्छा है, हमारे लिए फ़ायदेमंद है ये। दूसरी चीज़, ये ब्लड शुगर लेवल को और इंसुलिन को कंट्रोल करता है, साथ ही साथ इंसुलिन के रिस्पॉन्स को कंट्रोल करता है। ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने से करने से और साथ ही साथ इंसुलिन के रिस्पॉन्स को कंट्रोल करने की वजह से ये डायबिटीज़ के केसेस में जो डायबिटिक पेशेंट है उनके लिए शहतूत बेहद ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दूसरी चीज़ ये है कि ये फाइबर रिच होता है, इसमें फाइबर्स बहुत ज़्यादा अधिक अच्छी मात्रा में होते हैं, जिसके कारण से इसको खाने के बाद एक फीलिंग ऑफ फुलनेस, मतलब तृप्ति जैसी लगती है, जिसके कारण जो है वो भूख कम हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है और हमें जितनी मतलब बॉडी में जितनी कैलोरीज चाहिए होती है, एब्जॉर्ब होती हैं, उससे कम ही लगती हैं। दूसरी चीज़ ये है कि हमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है ये। ये कैलोरी तो इसमें कम होती हैं, they are low in calories, calories इसमें कम है, लेकिन इसमें बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स, स्पेशली जो है विटामिन सी और मैग्नीज पाया जाता है। ये क्या करता है, दूसरी बात ये जो है इन्फ्लेमेशन से यानी स्वेलिंग से फाइट करता है। इसके कारण से क्या होता है, ये इन्फ्लेमेशन या स्वेलिंग को कम करने का काम करता है, और जिसके कारण हार्ट डिसीज़ का जो रिस्क है, मतलब हार्ट अटैक का जो रिस्क होता है वो बहुत कम हो जाता है। तो हमारे हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा है, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। और साथ ही साथ ये क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने का काम करता है। आजकल लोग कोलेस्ट्रॉल को लेके बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करता है। जो बैड कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल होता है उसके लेवल को कम करता है, जिससे कि जो है हार्ट डिजीज़ का खतरा बहुत कम हो जाता है।
हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें एक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जिसे हम इलाजिक एसिड कहते हैं। ये इलाजिक एसिड क्या करता है कि ये हमारे स्किन में जो एजिंग की वजह से रिंकल्स वगैरह पड़ने लग जाते हैं एजिंग होने पे, उनको रिड्यूस कर देता है, उसे रोकने का काम करता है। तो और सन एक्सपोजर से जो हमारी स्किन को इफेक्ट होते हैं उससे बचाता है। तो देखिए आपकी स्किन को कितने के लिए भी कितना ज़्यादा अच्छा है ये शहतूत। दूस साथ ही साथ ये हमें कैंसर से भी प्रोटेक्ट करता है, आ, बचाता है, क्योंकि जो बहुत सारे ट्यूमर ग्रोथ मार्कर्स होते हैं उन सबको ये रिड्यूस करने का काम करता है और हमारी आर्टरीज़ को हेल्दी रखता है। तो देखिए है एक शहतूत, हमने अक्सर देखा होगा कहीं पर लगा हुआ है, कभी-कभी उसका टेस्ट सोच के खाने का मन नहीं करता या कभी इंटरेस्ट नहीं लिया। और मार्केट में तो ये बहुत, क्योंकि बहुत ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता तो बहुत रेयरली हमें मार्केट में बिकते हुए मिलते हैं। जनरली लोगों के बगीचे में या पार्क वगैरह में ही देखने के लिए मिल जाते हैं। लेकिन अगर अब कभी, और इस मौसम में ये शहतूत बहुत आ रहा है, अगर आपको भी कहीं मिले तो ज़रूर लेके खाइए और अपनी फैमिली मेम्बर्स को, अपने बच्चों को खिलाइए, क्योंकि आ, कहने के लिए इसका टेस्ट भले ही बहुत ज़्यादा अच्छा ना हो लेकिन हमारे लिए बेहद ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये। तो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं हमारे घर के आसपास जो हमें, हम देखते तो हैं उनको लेकिन हमें उनका उपयोग नहीं पता होता कि वो हमारे लिए कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सिर्फ आपको इतना ही करना है कि हेल्दी रहने के लिए अपनी दिनचर्या बदलनी है ताकि आप हमेशा स्वस्थ रह सकें, और उसके लिए आपको जो है हमारे दिनचर्या की सुविचार की इस श्रृंखला में हमारे साथ जुड़े रहना है। धन्यवाद।